आजकल दो बड़े यूट्यूबर्स के बीच बहस छिड़ गई है। मैं बात कर रहा हूँ फ्लाइंग बीस्ट ए के gaurav taneja और dhruv rathee के बारे में। dhruv rathee आजकल काफी चर्चा में रहता है। कारण है लोकसभा इलेक्शन 2024 के समय अपने वीडियो के जरिए पीएम मोदी को क्रिटिसाइज और एक्सपोज करना। उसने अपना वीडियो के थ्रू एक एजेंडा सेट किया था, 100 करोड़ मिशन, जिससे वो 100 करोड़ वोटर्स को वोट देने के लिए इंस्पायर करना चाहता था। उसने पीएम मोदी और बीजेपी के ऊपर काफी वीडियो बनाया, जिसमें उसने मोदी को डिक्टेटर बोला, डरा हुआ डिक्टेटर बोला, पीएम मोदी के पर्सनल लाइफ को एक्सपोज किया, पीएम मोदी को नेहरू से कंपेयर किया, बीजेपी IT cell को व्हाट्सएप माफिया बोला, इलेक्टोरल बॉन्ड को स्कैम बताया और काफी वीडियो बनाया था मोदी और बीजेपी के ऊपर, जिसके वजह से dhruv rathee को काफी फेम मिला। उसने यूट्यूब पर 10 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर्स गेन किए, इंस्टाग्राम पर 4 मिलियन प्लस फॉलोअर्स बढ़े, उसका एक्स पर भी काफी फॉलोअर्स बढ़ा। फेम से अंधा dhruv rathee ने अब फ्लाइंग बीस्ट को क्रिटिसाइज किया है। जिन्हें फ्लाइंग बीस्ट के बारे में जानकारी नहीं है तो बता दूं, फ्लाइंग बीस्ट एक blogger, IITian, former pilot, body builder और एक बिजनेसमैन है। इसकी शुरुआत होती है इंडिया वर्सेस भारत के डिबेट के साथ। चलिए आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देता हूं। कंट्रोवर्सी की शुरुआत होती है जब एएनआई ने एक्स पर एक पोस्ट करता है। एएनआई उसमें लिखता है, एनसीईआरटी की कमेटी ने रिकमेंड किया है कि स्कूल की सभी किताबों में इंडिया की जगह भारत लिख देना चाहिए। तो सदगुरु के नाम से प्रसिद्ध जगदीश वासुदेव ने इस पोस्ट को रिपोस्ट किया और एएनआई को रिप्लाई किया। सदगुरु ने लिखा कि अंग्रेजों के भारत छोड़ने के बाद हम लोगों को अपना नाम भारत वापस ले लेना चाहिए था। नाम सब कुछ नहीं होता है, लेकिन यह जरूरी है कि देश का नाम ऐसा हो कि वह सभी के दिलों में गूंजे। भले हमारे राष्ट्र के लिए सब कुछ है, लेकिन इंडिया शब्द का कोई मतलब नहीं है। अगर हम आधिकारिक तौर पर राष्ट्र का नाम नहीं बदल रहे तो अब समय आ गया है कि कम से कम भारत को अपनी बोलचाल में शामिल करें। युवा पीढ़ी को यह जानना चाहिए कि भारत का अस्तित्व इंडिया कहलाए जाने से बहुत पहले से है। dhruv rathee सदगुरु को रिप्लाई करते हुए लिखता है, जगदीश वासुदेव, क्या आप अपने भारत विरोधी एजेंडा को बंद करेंगे? सब जानते हैं हमारे संविधान में इंडिया और भारत दोनों शब्द लिखे हैं, लेकिन सिर्फ राजनीति के लिए फूट डालो और राज करो का गंदा खेल खेल रहे हैं। dhruv rathee के पोस्ट पर gaurav taneja तंज कसते हुए लिखते हैं, लोग इंटरनेट पर अलग अलग राय क्यों नहीं रख सकते? कुछ विदेशी लोग इंटरनेट के सारे कंटेंट पर कंट्रोल क्यों करना चाहते हैं? फेम से अंधा dhruv rathee ने फ्लाइंग बीस्ट ए के gaurav taneja को एक्स पर जवाब में लिखता है, तनेजा का यूट्यूब चैनल अच्छा नहीं चल रहा है, इसलिए वो न्यू कंट्रोवर्सी के तलाश में है। कोई भी कंट्रोवर्सी आपके खत्म होते हुए कैरियर को नहीं बचा सकता है, यहाँ तक के ड्रामा के लिए आपके बच्चों का शोषण भी नहीं। आपको इसके लिए अच्छा कंटेंट बनाना होगा। तो मैं आपको अपना यूट्यूब ब्लूप्रिंट कोर्स सजेस्ट करना चाहता हूँ। इसके जवाब देते हुए gaurav taneja dhruv rathee को लिखते हैं कि ईमानदारी से कमाई रोटी का सुख तुम क्या जानो भाई। gaurav taneja के तरफ से एक और एक्स पर ट्वीट आता है, उसमें क्वेश्चन लिखते हैं, इस पर मतभेद क्यों नहीं हो सकता? आंसर, मेरे इंस्टाग्राम फॉलोअर्स का स्क्रीनशॉट।
बाद में dhruv rathee की तरफ से gaurav taneja का जवाब आता है। dhruv rathee लिखता है, मी अपना भारत विरोधी एजेंडा बंद करो। गौरव, इंटरनेट पर मतभेद क्यों नहीं हो सकता? मी, ठीक है, आपके बारे में मैं अपनी राय व्यक्त करता हूँ। गौरव, हाय मेरी रोटी, मेरा स्क्रीनशॉट। इंडिया वर्सेस भारत के ऊपर एनसीईआरटी प्रमुख दिनेश प्रसाद सकलानी ने साफ कहा है, इंडिया वर्सेस भारत इन शब्दों पर बहस बेकार है क्योंकि संविधान दोनों को बराबर रखता है। उन्होंने आगे कहा कि एनसीईआरटी को अपनी नई किताबों में इंडिया या भारत का इस्तेमाल करने से कोई परहेज नहीं है। आप किसको सपोर्ट करते हो, dhruv rathee या gaurav taneja, भारत या इंडिया या दोनों? क्या चाहते हो? मेरे हिसाब से इंडिया या भारत दोनों सेम है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें।